हलो एवरीबडी वेलकम टो विज्डम विंग साइस दिस इस तुभाश मिश्रा और चलिए आज हम एक बहुत ही चर्चा जनक जो विशय है लक्षदीप जो इंडिया का एक यूनियन डिरेटरी है और इसके बारे में बहुत सारी बाते चल देए आप लोगो बता होगा अपन कंट्री है हमारा नेबर है अलाकि जो मेरा टाइम लेबर इसको बोलते हैं नेबर बोलते हैं और हम तो जो एज़ अ कंट्री इंडिया नेबर हुट फरस्ट पॉलिसी अपनाता है जो नेबर हुट फरस्ट पॉलिसी अपनाता है और सारे ही नेबर के साथ अच्छा संबंद रखना चाहता है और हम कभी भी कोता ही नहीं करते हैं कि ये हिंदू कंट्री है ये मुस्लिम कंट्री है इंक्लूडिंग पाकिस्तान के साथ भी कई बार हमने अपना दोस्ती का हाथ जो अमन का हाथ है वो बढ़ाया है आपको पता होगा श्री अटल भी हरिवाश पही जी बात करती है और एक सेक्यूलर आटिट्यूड अपना नहीं पाती है जबकि इनका जो मालदीब्स का पूरगा पूरा दरोंदार है वो आपको टूरीजम पे बेस्ट है इस बेस्ट ऑन टूरीजम और इंडियन सबसे जादा है अगर देखा जाए जो नियर बाई ट्रैबलर पूरे दुणिया के लोग वहां वाहते हैं लेकिन मालदीब्स में इंडियनस बहुत ही मात्रा में को SIM पर्मडे डिया विजा सकता है लेकिन completely open नहीं है कि आप हाँ tourism के लिए और complete connectivity भी नहीं है तो लेकिन ये जो अभी island चर्चा में है तो इसके लिए हम ये बाते करेंगे कि किस तरीके से ये island इंडिया में included है और इसमें क्या-क्या geographically, historically और किस तरीके से place के बारे में administration के बारे में क्या-क्या सीज़ें इसमें है तो चलिए explore करते हैं कि इसका जो एक history है वो बहुत ही rich history है geography बहुत ही mesmerizing है और unique administrative setup है लक्षदीब का जो हमारे island है और ये बहुत तारे island से मिलके बना हुआ है तो चलिए इसके बारे में हम detail में चर्चा करते हैं डिफेंट तरीके के BPSC के जो आगे 70th exam आने वाली है आपकी BPSC 70th 70th BPSC उसमें पिए आपको prelims में ये questions पूशे जाएंगे लक्षदीब के बारे में और Indian tourism in islands in India वो क्यों नहीं develop हो पा रहा है उसके लिए क्या-क्या कदम लेने शहीए बाहर सरकार को और जो neighborhood policy है उसमें क्या जो realignment है वो मांगता है और किस तरीके से हम मेरा time में भी मेरा time diplomacy के साथ साथ अपने जो हमारे जो islands हैं उसको हम कैसे बढ़ावा दे सकते हैं इसके बारे में आपको mains में भी पूशे जाएगा UPSC का mains, UPPCS का mains, VPSC का mains उसमें यह पूचा जा सकता है तो यह बहुत ही prominent question है क्योंकि जो बहुत ही ज़्यादा चर्चा में रहता है उसके बारे में भी international relations में questions आते हैं तो यह आपको ध्यान देना इंटर्व्यू जो भी होने वाला है उसमें भी लक्षदीब का जो geography है, history है जो मालदीब का history है, geography है और जो इंडिया के साथ connection है international relations में इंडिया को कितना ज़्यादा उसका साथ देना चाहिए नहीं देना चाहिए, चाइना का क्या positive point है negative point है, vis-a-vis India मालदीब का relationship क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंडिया चाइना ने, तो ये चीज़ें आपको जाननी बहुत ज़रूरी है तो चलिए इसके बारे में हम prelims के लिहाद से देखते हैं और कुछ basic जानकारी लक्षदीब के बारे में लेते हैं एक और वीडियो में बनाऊँगा जिसमें लक्षदीब और मालदीब के बारे में मैं difference बताऊँगा उन दोनों के बीच में क्या positive है, क्या negative है किस तरीके से हम मालदीब का कम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं या किस तरीके से कर सकते हैं वो भी मैं बताऊँगा उसमें लेकिन यहां पर हम सबसे पहले बात करें हिस्ट्री की तो जो ancient references है लक्षदीप का वो periplus of the erythrean sea इसमें मिलता है यह किताब है बहुत ही पुरानी किताब जो ancient India में तो periplus of erythrean sea इसमें reference दिया गया है इसका पहली बार जिकर किया गया है और संगम literature जो सौथ इंडिया का संगमा literature है उसमें literature है पट्टू-पट्टू पट्टू में भी इस चीज का जिकर किया गया है लक्षदीप के बारे में लिखा गया है medieval era में अगर हम बात करें तो पौर्तगीज जो पूर्तगाल के जो जो शासकाय थे इंडिया में invade किया तो उन्होंने उन्होंने control किया थ और चोलाज तक invasion जारी रहता है और चीराज प्रमिनेंटली चीराज जो है वो इस पे rule करते हैं चीराज का भी जो जिकर है वो भी आता है इसमें जो आपका main rule है इंडियन ओशन में वो लक्षदीप का इंडियन ओशन commerce के लिए जो commerce होता था हमारा चाहे वो युनान के साथ हो तो वो लक्षदीप के थुरू यह देखने में आता है कि लक्षदीप के थुरू भी हो रहा था ancient and medieval इंडिया में ठीक है इंडिया में पोलोनियल उन्फ्लूएंस क्या है Portuguese का occupation होता है वास्को डिगामा यहां पर राइवल करते हैं और eventual hosting होता है 1545 में 1545 में यहां से हटा दिया जाता है invaders को जो Portuguese थे उनको right geographical marvel के तौर पे इसको देखा जाता है बहुत ही सुंदर द्वीप है बहुत सारे archipelago मतलब जो एक जो different friend द्वीपों से मिलके बना हुआ है बहुत ही जादा यहां पे crystal clear water मिलेगा आपको coral reefs मिलेंगे unspoiled beaches मिलेंगे picturesque है natural diversity की अगर हम बात करें कि archipelago जो की बहुत सारे द्वीपों से मिलके बना हुआ उसमें atolls मिल जाएगा reef मिलेगा submerged banks मिलेंगे और diverse ecological wonders जो है यहां पे देखने को मिलेगा underwater splendor भी है जिसमें कि आपको marine life जो है vibrant coral reef underwater जो reefs होते हैं वो आपको मिलता है यहां पे atoll reef submerged bank जो आपका coral reef underwater है यह सब different geographical patterns है जो आपको यहां पर बताया गया है right administrative framework में अगर हम देखें तो government का जो structure सब्सक्राइब करते हैं यहां पर एक मेंबर लोग सबासे रिप्रेजेंट करती है करते हैं और लक्षदीप पुलीस जो आती है वह एड्मिस्ट्रेटर के अंदर इस इस्पेक्टर जनरल के तौर पर काम करती है political representation अगर हम देखें तो यहां पर एक मेंबर लोग सबासे रिप्रेजेंट करती है करते हैं और इंडिया के lower horse of parliament में ठीक है लोग सबा में एक मेंबर लक्षदीप के होते हैं जो चुने जाते हैं लक्षदीप से अड्मिस्ट्रेटर का जो सेक्रेटरियट अड्मिस्ट्रेशन का वो कवारत्ती में लोकेटेड है जो की राजधानी भी एक तरीके से कही जा सकती है इसकी biggest administrative island है इसका जहां से काम चलता है अड्मिस्ट्रेटिव काम भी चलता है अनन इन है इन है इन हैबिटेड आइलेंड आइजल से हैं इसके बहुत सारे जिसमें की लोग रहते हैं जो आइलेंड पॉपिलेशन है उपकोल मिला के 64429 आच पर 2011 संस आप देख सकते हैं अगत्ती इन हैबिटेड है अगत्ती में रहते हैं इस और वाईन एियरपोर्ट यहां पर फ्लाइट है को चीशे के रहला के कछी से 39 इन हैं मेंसे हैं लोग रहते हैं तो यह सब चीज़ें आप देख सकते हैं कल्चिरल टेपिस्ट्री में अगर आप देखें बुद्धिस्ट का इंफ्लुएंस भी यहां पर फिफ्ट और सिंजुरी में होता है और चेरामन परुमल का जो नेगरेटिव है वह यहां पर बताता है कि इसलाम का हिस्ट्री है करला में डाइवर्ज हरीटेज आपको मिल सकता है यहां पर एक्वेटिक हैबिटेट्स है और यूनिक बिहेवियर है ट्रॉपिकल फिशेज का यहां पर ठीक है इसके बाद अगर आप मॉडरन गवर्नेंस की बात करें तो करें अद्मिंस्ट्रेशन में अप्रफुल खोड़ा हरन तो आपको यह देखने को मिलेगा कि यह सारी चीज है यहां पर है रिवाइस करने लाइप चीजिघें